किसी गांव में शंकर नाम का एक कुर्मी किसान रहता था। सीधा साधा गरीब आदमी था। अपने काम से काम, ना किसी से लेने में ना किसी के देने में। छक्का पंजा ना जानता था। छल प्रपंच की उसे छू भी नहीं लगी थी। ठगे जाने की चिंता ना थी। ठग विद्या ना जानता था। भोजन मिला खा लिया, चबैना भी ना मिला तो पानी पी लिया और राम का नाम लेकर सो रहा। किंतु जब कोई अतिथि द्वार पर आ जाता था तो उसे एक निवृत्ति मार्ग का त्याग करना पड़ता था। तो उसे इस निवृत्ति मार्ग का त्याग करना पड़ता था। विशेषकर जब साधु महात्मन पदार्पण करते थे तो उसे अनिवार्यता सांसारिकता की शरण लेनी पड़ती थी। खुद भूखा सो सकता था, पर साधु को कैसे भूखा सुलाता? भगवान के भक्त जो ठहरे। एक दिन संध्या के समय एक महात्मा ने आकर उसके द्वार पर डेरा जमाया। तेजस्वी मूर्ति थी, पीतांबर गले में, जटा सिर पर, पीतल का कमंडल हाथ में, खड़ाऊ पैर में, ऐनक आंखों पर। संपूर्ण वेश उन महात्माओं का सा था जो रईसों के प्रसादों में तपस्या, हवा गाड़ियों पर देवस्थानों की परिक्रमा और योग सिद्धि प्राप्त करने के लिए रुचिकर भोजन करते हैं। घर में जौ का आटा था, वह उन्हें कैसे खिलाता? प्राचीन काल में जौ का चाहे जो कुछ महत्व रहा हो, पर वर्तमान युग में जौ का भोजन सिद्ध पुरुषों के लिए दुष्पाच्य होता है। बड़ी चिंता हुई, महात्मा जी को क्या खिलाऊं? आखिर निश्चय किया कि कहीं से गेहूं का आटा उधार लाऊं, पर गांव भर में गेहूं का आटा ना मिला। गांव में सब मनुष्य ही मनुष्य थे, देवता एक भी ना था। अतएव देवताओं का खाद्य पदार्थ कैसे मिलता? सौभाग्य से गांव के विप्र महाराज के यहां से थोड़ा सा मिल गया। उसने सवा सेर गेहूं उधार लिया और स्त्री से कहा, पीस दे। महात्मा ने भोजन किया, लंबे तान कर सोए। प्रातःकाल आशीर्वाद देकर अपनी राह ली। विप्र महाराज साल में दो बार खलिहान लिया करते थे। शंकर ने दिल में कहा, सवा सेर गेहूं इन्हें क्या लौटाऊं? पसेरी बदले कुछ ज्यादा खलिहानी दे दूंगा। यह भी समझ जाएंगे, मैं भी समझ जाऊंगा। चैत में जब विप्र जी पहुंचे तो उन्हें डेढ़ पसेरे के लगभग गेहूं दे दिया और अपने को उऋण समझकर उसकी कोई चर्चा ना की। विप्र जी ने फिर कभी ना मांगा।
सरल शंकर को क्या मालूम था कि यह सवा सेर गेहूं चुकाने के लिए मुझे दूसरा जन्म लेना पड़ेगा। सात साल गुजर गए। विप्र जी विप्र से महाजन हुए। शंकर किसान से मजदूर हो गया। उसका छोटा भाई मंगल उससे अलग हो गया। एक साथ रहकर दोनों किसान थे, अलग होकर मजदूर हो गए थे। शंकर ने चाहा कि द्वेष की आग भड़कने न पाए, किंतु परिस्थिति ने उसे विवश कर दिया। जिस दिन अलग अलग चूल्हे जले, वह फूट फूट कर रोया। आज से भाई भाई शत्रु हो जाएंगे। एक रोएगा, दूसरा हंसेगा। एक के घर मातम होगा तो दूसरे के घर गुलगुले पकेंगे। प्रेम का बंधन, खून का बंधन, दूध का बंधन आज टूट जाता है। उसने भगीरथ परिश्रम से कुल मर्यादा का वृक्ष लगाया था, उसे अपने रक्त से सींचा था। उसको जड़ से उखड़ता देखकर उसके हृदय के टुकड़े हुए जाते थे। सात दिनों तक उसने दाने की सूरत तक ना देखी। दिन भर जेठ की धूप में काम करता और रात को मुंह लपेट कर सोया रहता। इस भीषण वेदना और दुस्सह कष्ट ने रक्त को जला दिया, मांस और मज्जा को घुला दिया। बीमार पड़ा तो महीनों खाट से न उठा। अब गुजर बसर कैसे हो? पांच बीघे के आधे रह गए, एक बैल रह गया। खेती क्या खाक होती, खेती क्या खाक होती। अंत को यहां तक नौबत पहुंची कि खेती केवल मर्यादा रक्षा का साधारण मात्र रह गई। जीविका का भार मजदूरी पर आ पड़ा। सात वर्ष बीत गए। एक दिन शंकर मजदूरी करके लौटा तो राह में विप्र जी ने टोक कर कहा, शंकर, कल आकर के अपने बीज बेग का हिसाब कर ले। तेरे यहाँ साढ़े पांच मन गेहूं कब के बाकी पड़े हुए हैं और तू देने का नाम नहीं लेता। हजम करने का मन है क्या? शंकर ने चकित होकर कहा, मैंने तुमसे कब गेहूं लिए थे जो साढ़े पांच मन हो गए? तुम भूलते हो, मेरे यहाँ किसी का छटाक भरना अनाज है, ना एक पैसा उधार। इसी नियत का तो यह फल भोग रहे हो कि खाने को नहीं जुड़ता। यह कहकर विप्र जी ने सवा सेर गेहूं का जिक्र किया जो आज से सात वर्ष पहले शंकर को दिए थे। शंकर सुनकर अवाक रह गया। ईश्वर, मैंने इन्हें कितनी बार खलिहानी दी, इन्होंने मेरा कौन सा काम किया, इन्होंने मेरा कौन सा काम किया? जब पोथी पत्र देखने, शायद सगुन विचारने द्वार पर आते थे, कुछ ना कुछ दक्षिणा ले ही जाते थे। इतना स्वार्थ, सवा सेर अनाज को अंडे की भांति सेकर आज यह पिचास खड़ा कर दिया जो मुझे निगल जाएगा। इतने दिनों में एक बार भी कह देते तो मैं गेहूं तौल कर दे देता। क्या इसी नियत से चुप साथ बैठे रहे? बोला, महाराज, नाम लेकर तो मैंने उतना अनाज नहीं दिया, पर कई बार खलिहाने में सेर सेर दो दो सेर दिया।
अब आप आज साढ़े पांच मन मांगते हैं, मैं कहां से दूंगा? विप्र बोला, लेखा जौ जौ बख्शीश सौ सौ। तुमने जो कुछ दिया होगा उसका कोई हिसाब नहीं, चाहे एक की जगह चार पसेरी दे दो। तुम्हारे नाम बही में साढ़े पांच मन लिखा हुआ है, जिससे चाहे हिसाब लगवा लो। दे दो तो तुम्हारा नाम छेक दूं, नहीं तो और भी बढ़ता रहेगा। शंकर बोला, पांडे क्यों एक गरीब को सताते हो? मेरे खाने का ठिकाना नहीं, इतना गेहूं किसके घर से लाऊंगा? विप्र ने कहा, जिसके घर से चाहे लाओ, मैं छटांक भर भी ना छोड़ूंगा। यहां ना दोगे, भगवान के घर तो दोगे। शंकर कांप उठा। हम पढ़े लिखे आदमी होते तो कह देते, अच्छी बात है, ईश्वर के घर ही देंगे। वहां की तौल यहां से कुछ बड़ी तो ना होगी, कम से कम इसका कोई प्रमाण हमारे पास नहीं, फिर उसकी क्या चिंता। किंतु शंकर इतना तार्किक, इतना व्यवहार चतुर ना था। एक तो ऋण, वह भी ब्राह्मण का, बही में नाम रह गया तो सीधे नरक में जाऊंगा। इस ख्याल ही से उसे रोमांच हो गया। बोला, महाराज तुम्हारा जितना होगा यही दूंगा, ईश्वर के यहाँ क्यों दूं? इस जन्म में तो ठोकर खा ही रहा हूं, उस जन्म के लिए क्यों कांटे बोऊं? मगर यह कोई नियाव नहीं है। तुमने राई का पर्वत बना दिया। ब्राह्मण होके तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था। उसी घड़ी तगादा करके ले लिया होता तो आज मेरे सिर पर इतना बड़ा बोझ क्यों पड़ता? मैं तो दे दूंगा, लेकिन तुम्हें भगवान के यहाँ जवाब देना पड़ेगा। विप्र बोला, वहां का डर तुझे होगा, मुझे क्यों होने लगा? वहां तो सब अपने ही भाई बंधु हैं, ऋषि मुनि सब तो ब्राह्मण ही हैं, देवता ब्राह्मण हैं, जो कुछ बने बिगड़ेगी संभाल लेंगे। तो कब देते हो? शंकर बोला, मेरे पास रखा तो है नहीं, किसी से मांग कर जांच कर लाऊंगा तभी ना दूंगा। विप्र बोला, मैं यह ना मानूंगा, सात साल हो गए, अब एक दिन का भी मुलिहाजा ना करूंगा। गेहूं नहीं दे सकते तो दस्तावेज लिख दो। शंकर बोला, मुझे तो देना ही है, चाहे गेहूं ले लो चाहे दस्तावेज लिखवाओ, किस हिसाब से दाम रखोगे? विप्र बोला, बाजार भाव पांच शेर है, तुम्हें सवा पांच शेर का काट दूंगा। शंकर ने कहा, जब दे ही रहा हूं तो सवा पांच। शंकर बोला, जब दे ही रहा हूं तो बाजार भाव काटूंगा, पाव भर छोड़कर क्यों दोषी बनूं? हिसाब लगाया तो गेहूं के दाम साठ रुपए हुए। साठ का दस्तावेज लिखा गया, तीन रुपए सैकड़ा सूद। साल भर में ना देने पर सूद के दर ढाई रुपए सैकड़ा बढ़ेगी। आठ आने का स्टाम्प, चार आने का दस्तावेज की तहरीर शंकर को ऊपर से देनी पड़ी।
गांव भर ने विप्र जी की निंदा की, लेकिन मुंह पर नहीं। महाजन से सभी का काम पड़ता है, उसके मुंह कौन आए। शंकर ने साल भर तक कठिन तपस्या की। मियाद से पहले उसने रुपए अदा करने का व्रत सा कर लिया। दोपहर को पहले भी चूल्हा ना जलता था, चबाने पर बसर होती थी, अब वह भी बंद हुआ। केवल लड़के के लिए रात को रोटियां रख दी जाती। पैसे रोज का तंबाकू पी जाता था। यही एक व्यसन था जिसका वह कभी ना त्याग कर सका था। अब वह व्यसन भी इस कठिन व्रत की भेंट हो गया। उसने चिलम पटक दी, हुक्का तोड़ दिया और तंबाकू की हांडी चूर चूर कर डाली। कपड़े पहले भी त्याग की चरम सीमा तक पहुंच चुके थे। अब वह प्रकृति के अब वह प्रकृति की न्यूनतम रेखाओं में अबाध्य हो गए। शिशिर की अस्थि भेदक शीत को उसने आग ताप कर काट दिया। इस संकल्प का फल आशा से बढ़कर निकला। साल के अंत में उसके पास साठ रुपए जमा हो गए। उसने समझा, पंडित जी को इतने रुपए दे दूंगा और कहूंगा, महाराज बाकी रुपए भी जल्द ही आपके सामने हाजिर करूंगा। पंद्रह रुपए की तो बात है, क्या पंडित जी इतना भी ना मानेंगे? उसने रुपए लिए और ले जाकर पंडित जी के चरण कमलों पर अर्पण कर दिए। पंडित जी ने विस्मित होकर पूछा, किसी से उधार लिए हैं क्या? शंकर बोला, नहीं महाराज, आपके आशीष से अब की मजदूरी अच्छी मिली। विप्र बोला, लेकिन यह तो साठ रुपए ही हैं। शंकर ने कहा, हाँ महाराज, इतने अभी ले लीजिए, बाकी मैं दो महीने में दे दूंगा, मुझे उऋण कर दीजिए। विप्र बोला, उऋण तो तभी होंगे जबकि मेरी कौड़ी की कौड़ी चुका दोगे। जाकर मेरे पंद्रह रुपए और लाओ। शंकर बोला, महाराज इतनी दया करो, अब सांझ की रोटियों का भी ठिकाना नहीं है। गांव में हूं तो कभी न कभी दे ही दूंगा। विप्र बोला, मैं यह रोग नहीं पालता, ना बहुत बातें करना जानता हूं। अगर मेरे रुपए ना मिलेंगे तो आज से तीन रुपए सैकड़े का ब्याज लगेगा। अपने रुपए चाहे अपने घर में रखो, चाहे मेरे यहाँ छोड़ जाओ। शंकर बोला, अच्छा, जितना लाया हूं उतना रख लीजिए, मैं जाता हूं, कहीं से पंद्रह रुपए और लाने की फिक्र करता हूं। शंकर ने सारा गांव छान मारा, मगर किसी ने रुपए ना दिए। इसलिए नहीं कि उसका विश्वास ना था या किसी के पास रुपए ना थे, बल्कि इसलिए कि पंडित जी के शिकार को छेड़ने की किसी की हिम्मत ना थी। क्रिया के पश्चात प्रतिक्रिया नैसर्गिक नियम है। शंकर साल भर तक तपस्या करने पर भी जब ऋण से मुक्त होने में सफल ना हो सका तो उसका संयम निराशा के रूप में परिणत हो गया।
उसने समझ लिया कि जब इतना कष्ट सहने पर भी साल भर में साठ रुपए से अधिक न जमा कर सका तो अब और कौन सा उपाय है जिसके द्वारा इसके दूने रुपए जमा हों। जब सिर पर ऋण का बोझ ही लादना है तो क्या मन भर का और क्या सवा मन का। उसका उत्साह क्षीण हो गया, मेहनत से घृणा हो गई। आशा उत्साह की जननी है। आशा में तेज है, बल है, जीवन है। आशा ही संसार की संचालक शक्ति है। शंकर आशाहीन होकर उदासीन हो गया। वह जरूरतें जिसको उसने साल भर तक टाल रखा था, अब द्वार पर खड़ी होने वाली भिखारनी ना थी, बल्कि छाती पर सवार होने वाली पिचासनियां थी, जो अपनी भेंट लिए बिना जान नहीं छोड़ती। कपड़ों में चकतियों के लगने की भी एक सीमा होती है। अब शंकर को चिट्ठा मिलता तो वह रुपए जमा ना करता, कभी कपड़े लाता, कभी खाने की कोई वस्तु। जहां पहले तंबाकू ही पिया करता था, वहां अब गांजे और चरस का चस्का भी लगा। उसे अब रुपए अदा करने की कोई चिंता न थी। मानो उसके ऊपर किसी का एक पैसा भी नहीं आता। पहले जोड़ी चढ़ी होती थी, पर वह काम करने अवश्य जाता था। अब काम पर ना जाने के लिए बहाना खोजा करता। इस भांति तीन वर्ष निकल गए। विप्र जी महाराज ने एक बार फिर तकाजा ना किया। वह चतुर शिकारी की भांति अचूक निशाना लगाना चाहते थे। पहले से शिकार को चौकन्ना उनकी नीति के विरुद्ध था। पहले से शिकार को चौंकाना उनकी नीति के विरुद्ध था। एक दिन पंडित जी ने शंकर को बुलाकर हिसाब दिया। साठ रुपए जो जमा थे वह मिन्हा करने पर अब भी शंकर के जिम्मे एक सौ बीस रुपए निकले। शंकर बोला, इतने रुपए तो उसी जन्म में दूंगा, इस जन्म में नहीं हो सकते। विप्र बोला, मैं इसी जन्म में लूंगा, मोल ना सही सूद तो ही देना पड़ेगा। शंकर बोला, एक बैल है वह ले जाइए, और मेरे पास रखा क्या है। विप्र बोला, मुझे बैल बधिया लेकर क्या करना है, मुझे देने को तुम्हारे पास बहुत कुछ है। शंकर बोला, और क्या है महाराज? विप्र बोला, कुछ है, तुम तो हो, आखिर तुम भी कहीं मजदूरी करने जाते ही हो, मुझे भी खेती के लिए मजदूर करना ही पड़ता है। सूद में तुम हमारे यहाँ काम किया करो, जब सुविधा हो मोल को देना। सच तो यह है कि अब तुम किसी दूसरी जगह काम करने नहीं जा सकते जब तक मेरे रुपए नहीं चुका दो। तुम्हारे पास कोई जायदाद नहीं है, इतने बड़े गठरे में किस एतबार पर छोड़ दूं? कौन किसका जिम्मा लेगा कि तुम मुझे महीने दे महीने सूद देते जाओगे?
और कहीं कमाकर जब तुम मुझे सूद भी ना दे सकते तो मूल की कौन कहे। शंकर बोला, महाराज, सूद में तो काम करूंगा और खाऊंगा क्या? विप्र बोला, तुम्हारे घरवाली है, लड़के हैं, क्या वे हाथ पांव कटा के बैठे हैं? रहा मैं तुम्हें आधा सेर जो रोज कलेवा के लिए दे दिया करूंगा। ओढ़ने को साल में एक कंबल पा जाओगे, एक मिर्जई भी बनवा दिया करूंगा, और क्या चाहिए? यह सच है कि और लोग तुम्हें छह आने देते हैं, लेकिन मुझे ऐसी गरज नहीं है, मैं तो तुम्हें रुपए भरने के लिए रखता हूँ। शंकर ने कुछ देर तक गहरी चिंता में पड़े रहने के बाद कहा, महाराज, यह तो जन्म भर की गुलामी हुई। विप्र बोला, गुलामी समझो चाहे मजदूरी समझो, मैं अपने रुपए भराए बिना तुमको कभी ना छोड़ूंगा। तुम भागोगे तो तुम्हारा लड़का भरेगा। हाँ, जब कोई ना रहेगा तब की बात दूसरी है। इस निर्णय की कहीं अपील ना थी। मजदूर की जमानत कौन करता, कहीं शरण भी ना थी, भागकर कहाँ जाता। दूसरे दिन से उसने विप्र के यहाँ काम करना शुरू कर दिया। सवा शेर गेहूं की बदौलत उम्र भर के लिए गुलामी की बेड़ी पैरों में डालनी पड़ी। उस अभागे को अब अगर किसी विचार से संतोष होता था तो यह था कि वह मेरे पूर्व जन्म का संस्कार है। स्त्री को वे काम करने पड़ते थे जो उसने कभी ना किए थे। बच्चे दाने को तरसते थे, लेकिन शंकर चुपचाप देखने के सिवा और कुछ ना कर सकता था। वह गेहूं के दाने किसी देवता के श्राप की भांति याव जीवन उसके सर से ना उतरे। शंकर ने विप्र जी के यहाँ बीस वर्ष तक गुलामी करने के बाद इस दुस्संसार से प्रस्थान किया। 120 अभी तक उसके सिर पर सवार थे। पंडित जी ने उस गरीब को ईश्वर के दरबार में कष्ट देना उचित न समझा। इतने अन्यायी, इतने निर्दयी न थे। उसके जवान बेटे की गर्दन पकड़ी। आज तक वह विप्र जी के यहाँ काम करता है। उसका उद्धार कब होगा, होगा भी या नहीं, ईश्वर ही जाने। मित्रों, आप इस कथा के बारे में क्या सोचते हैं, कमेंट करके जरूर बताइएगा। यह घटना बहुत ही पुरानी और सत्य घटना है।
दोस्तों, आपको यह कथा कैसी लगी, अपने विचार और सुझाव कमेंट में जरूर दें। हमारी कथाओं को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, हमारी कथाओं को शेयर जरूर करें जिससे लोगों को अच्छा ज्ञान प्राप्त हो। जय श्री राम भक्तों।